Hello students, this is AK Kushwaha and you are watching my YouTube channel English Language and Literature with AK Kushwaha. Welcome in this session of English teaching. अंग्रेजी शिक्षण के इस सेशन में हम लोग प्रोज के फर्स्ट जो इंग्लिश रीडर है आपका, जिसमें छः लेसन है, उसमें उसका जो फर्स्ट चैप्टर है the enchanted pool, इसके लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस का आंसर हम लोग पढ़ेंगे। और इसमें दो लॉन्ग आंसर बहुत ही महत्वपूर्ण हैं और दोनों को इसमें हम लोग पढ़ेंगे। ये आप जानते हो फोर मार्क्स का आता है और शॉर्ट आंसर भी आता है, तो शॉर्ट आंसर को हम लोग कल पढ़ेंगे, आज ये लॉन्ग आंसर है। और अगर आपने इस चैप्टर को पढ़ा नहीं है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मौजूद है, उसको जाकर स्टोरी सुन लीजिए, चैप्टर पढ़ लीजिए, उसके बाद ये क्वेश्चन आंसर पढ़िए और इसको अपने नोटबुक में नोट करना है और तैयार करना है। आइए शुरू करें आज के हमारे क्वेश्चंस। फर्स्ट क्वेश्चन है, who was यक्षा? यक्ष कौन थे? Why did he want to take test of Yudhishthira? वे युधिष्ठिर की परीक्षा क्यों लेना चाहते थे? यक्ष कौन थे? वे युधिष्ठिर की परीक्षा क्यों लेना चाहते थे? आंसर, यक्षा वाज यमा, यक्ष यम थे। He was the lord of death, वे मृत्यु के देवता थे। He had taken the form of yaksha, उन्होंने यक्ष का रूप धारण किया था। फॉर्म मीन्स रूप। He wanted to see and test Yudhishthira, वे युधिष्ठिर से मिलना चाहते थे और परीक्षा लेना चाहते थे। आगे देखेंगे। One day he made a plan for taking test of Yudhishthira. तो एक दिन वे युधिष्ठिर की परीक्षा लेने की योजना बनाए। The four brothers of Yudhishthira were dead. Yudhishthira के चार भाइयों की डेथ हो चुकी थी। Because they did not heed Yaksha's words, क्योंकि वे यक्ष के शब्दों पर ध्यान नहीं दिए। Yudhishthira understood the matter, Yudhishthira इस मामले को समझ गए। Yaksha asked many questions one after another, यक्ष ने एक के बाद दूसरा ढेर सारे प्रश्न पूछे। Yudhishthira answered them, Yudhishthira ने उनका उत्तर दिया।
So Yaksha pleased with him very much, इसलिए यक्ष उनसे बहुत प्रसन्न हुए। He said that, उन्होंने कहा, यक्ष ने कहा कि वन ऑफ हिज ब्रदर्स, कि उनके भाइयों में से एक भाई कुड बी रिवाइव्ड, को जीवित किया जा सकता है। Who would he choose, वह किसे चुनेगा, किसको चुन, चुनेंगे। Yudhishthira चोज नकुला, Yudhishthira ने नकुल को चुना। यक्षा आस्क्ड द रीजन, यक्ष ने कारण पूछा। Yudhishthira ने जब नकुल को चुना तो यक्ष ने कारण पूछा कि आपने नकुल को ही क्यों चुना। सो ही आंसर्ड, तो उन्होंने उत्तर दिया, सो that ताकि, सो दैट मीन्स ताकि, the scale of justice remain equal, ताकि न्याय की तराजू बराबर रहे। So Yaksha pleased very much with his impartiality, इसलिए यक्ष उनके इस निष्पक्षता से बहुत प्रसन्न हुए। सेकेंड क्वेश्चन है, give a character sketch of Yudhishthira. Yudhishthira के, Yudhishthira का चरित्र चित्रण दीजिए। In the epic Mahabharata, Mahabharata epic में, इपिक महाकाव्य, तो Yudhishthira is the eldest son of king Pandu and queen Kunti. Mahabharata epic में, इपिक Mahabharata में Yudhishthira राजा पांडु और रानी कुंती के सबसे बड़े पुत्र थे, एल्डेस्ट सन थे। He was living in exile, वे वनवास में रह रहे थे। हेडिंग है his love for his brothers, उनका प्रेम अपने भाइयों के लिए। Yudhishthira loved his brother very much, Yudhishthira अपने भाइयों को बहुत प्रेम करते थे। When his brothers did not return, जब उनके भाई नहीं लौटे तो ही बिकेम अपसेट, वे परेशान हो गए। He went in search of them, वे उनकी तलाश में गए। आगे देखेंगे, wise and intelligent, he was a very wise and intelligent, वे एक बहुत बुद्धिमान और प्रतिभावान थे। Seeing the condition of his brothers, अपने भाइयों की स्थिति को देखकर, and hearing the bodiless voice, और शरीर रहित आवाज़ को सुनकर, ही अंडरस्टूड द मैटर, वे मामले को समझ गए।
He answered all the questions asked by Yaksha. यक्ष के द्वारा पूछे गए सभी प्रश्नों का उन्होंने उत्तर दिया। हेडिंग है हिज इम्पार्शियलिटी, निष्पक्षता, उनकी निष्पक्षता। इम्पार्शियलिटी मीन्स निष्पक्षता। When Yaksha said that one of his brothers could be revived, जब यक्ष ने कहा कि उनके भाइयों में से एक भाई को पुनर्जीवित किया जा सकता है, फिर से जीवित किया जा सकता है, तो ही चोज नकुला, उन्होंने नकुल को चुना। It shows his impartiality, यह उनके इम्पार्शियलिटी को दिखाता है। इन दिस वे, इस प्रकार, वी कैन से दैट, इस प्रकार हम कह सकते हैं कि he was not only wise but also a great lover of justice. इस प्रकार हम कह सकते हैं कि वे न केवल बुद्धिमान थे बल्कि न्याय के बहुत बड़े प्रिय थे, न्याय प्रिय थे। थैंक्स फॉर वॉचिंग मी। उम्मीद है कि ये आंसर आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा और आप इसको पसंद भी करोगे। अगर पसंद आता है तो लाइक करें, शेयर करें और अपने वैल्यूएबल कमेंट करना न भूलें। Thanks every one of you.